अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है HbsAg Test। इस टेस्ट को hepatitis B surface antigen test भी कहा जाता है। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic HbsAg Test। Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले ये बात करेंगे कि HbsAg क्या है। Hepatitis B Surface Antigen को ऑस्ट्रेलिया एंटीजन भी कहा जाता है। Hepatitis B Surface Antigen को हेपेटाइटिस एसोसिएटेड एंटीजन भी कहा जाता है। Hepatitis B Surface Antigen दरअसल में एक प्रोटीन है और ये मौजूद होता है Hepatitis B virus के सेल के सरफेस पर यानी सतह पर, जिसका पता फिर लगाया जाता है मरीज़ के खून से। Hepatitis B virus के प्रोटीन्स में से या मार्कर्स में से Hepatitis B Surface Antigen पहला मार्कर या प्रोटीन है जो hepatitis b होने के बाद पहली मर्तबा मरीज़ के सीरम में नज़र आता है और डिटेक्ट होता है। किसी मरीज़ के खून में अगर Hepatitis B Surface Antigen का टेस्ट पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब होता है कि ये मरीज़ इसको Acute हेपेटाइटिस है या फिर Chronic हेपेटाइटिस का इन्फेक्शन है। Acute हेपेटाइटिस का ये मतलब है कि अगर hepatitis b का वायरस किसी मरीज़ के खून में छः महीनों से कम अरसे के लिए रहा हो या मौजूद हो लेकिन उसे छः महीने पूरे नहीं हुए हों तो ऐसे मरीज़ों को फिर Acute हेपेटाइटिस का मरीज़ कहा जाता है। लेकिन अगर कोई ऐसा मरीज़ है जिसके खून में hepatitis b का वायरस छः महीनों से ज़्यादा अरसे के लिए मौजूद हो, एक साल बाद भी अगर किया जाए, दो साल बाद या दस साल बाद भी ये Hepatitis B Surface Antigen का टेस्ट किया जाए और ये पॉजिटिव आए तो इसका मतलब होगा कि ये मरीज़ Chronic Hepatitis B के इन्फेक्शन में मुब्तला है। जिन लोगों के जिस्म में hepatitis b का वायरस आ जाता है जिस्म के अंदर, खून के अंदर, तो तकरीबन आठ से बारह हफ्ते का टाइम लगता है कि उनके खून में Hepatitis B Surface Antigen का टेस्ट पॉजिटिव आ जाए। अभी बात करते हैं कि Hepatitis B Surface Antigen Test की तशख़ीसी अहमियत क्या है। तो इस टेस्ट की मदद से हम ऐसे अशख़ास का पता लगा सकते हैं जिनको हेपेटाइटिस हो। तो इस टेस्ट की मदद से हम पता लगा सकते हैं कि ये hepatitis b की वजह से ये इन्फेक्शन है हेपेटाइटिस का या किसी और वायरस की वजह से जो इन्फेक्शन है हेपेटाइटिस का वो हुआ है। इसके अलावा इस टेस्ट की मदद से हम जो ब्लड डोनर्स होते हैं तो उसकी स्क्रीनिंग भी कर सकते हैं। वो लोग जो सेहतमंद लोगों को अपना खून देते हैं तो ऐसे डोनर्स में उनके खून को चेक किया जाता है Hepatitis B Surface Antigen के लिए, ताकि जो सेहतमंद बंदे को जो खून दिया जाएगा तो वो इन्फेक्टेड ना हो और वो बेचारा इससे मुतासिर ना हो। इसके अलावा Hepatitis B Surface Antigen की टेस्ट की मदद से हम ऐसे लोगों की तशख़ीस भी कर सकते हैं जो hepatitis b के कैरियर हों।
कैरियर का ये मतलब है कि उनके जिस्म में ये एंटीजन, ये वायरस जो है ये मौजूद होता है, लेकिन उनमें बीमारी की कोई अलामात नहीं होती, लेकिन वो अपने खून से या अपने जिस्म के बाकी सिक्रीशन से इस वायरस को सेहतमंद लोगों में मुंतकिल कर सकता है। तो ऐसे लोगों को जिनमें कोई अलामात नहीं होती लेकिन उनके खून में ये hepatitis b का वायरस मौजूद होता है, तो ऐसे लोगों को hepatitis b का कैरियर कहा जाता है। तो ऐसे लोगों की तशख़ीस भी हम hepatitis B surface antigen test की मदद से कर सकते हैं। अभी बात करते हैं कि hepatitis B surface antigen test के लिए हम खून का नमूना किस बोतल में लेते हैं। तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है रेड टॉप ट्यूब में या जेल वाली ट्यूब में। इस खून को हम सेंट्रीफ्यूज करते हैं, सीरम को निकालते हैं और फिर सीरम के लिए लेबॉर्ट्रीज़ में रैपिड टेस्ट कैसेट्स भी अवेलेबल हैं या रैपिड टेक्निक जिसे कहा जाता है, आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा है जो ये ict टेक्निक है। तो इस पर दो लाइंस अगर आती हैं, कंट्रोल और टेस्ट लाइन, तो हम कहते हैं कि मरीज़ का HbsAg positive है और ये एक बहुत क्विक टेक्निक है। लेकिन इसके लिए ELISA जो टेक्निक है वो भी अवेलेबल है और ELISA में HbsAg के लिए अलग सी किट आती है। इसके अलावा और भी एडवांस टेक्निक्स अवेलेबल हैं जिसकी मदद से hepatitis B surface antigen को हम डिटेक्ट कर सकते हैं मरीज़ के खून या सीरम में। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोग को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।